हाई दिस इस याश्ट कोलापुरे जो भी लोग अभी 12th के बाद कॉलेज में एडमिशन लेने वाला है उनके लिए वीडियो बहुत ही हेलफुल होने वाला है तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यार कॉलेज दो टाइप्स के होते हैं कुछ कॉलेज ऑटोनॉमस होते हैं और कुछ आफिलेट लेकिन कॉलेज ऑटोनॉमस हो या आफिलेट ये दोनों भी कॉलेज किसी ना किसी युनिवर्सिटी के अंडर ही आते हैं और अगर इनमें डिफरेंस की बात करें तो आफिले वादम होता है कि वो अपना syllabus खुछ सेट कर सकते हैं और according to need उसे change भी कर सकते हैं और अगर exams की बात करें तो for example अगर किसी university के अंडर अगर 50 colleges आते हैं तो उन सारे colleges का syllabus तो सेम रहेगा इसलिए उन सारे 50 colleges में exam papers भी सेम रहेंगे और वही autonomous college में जो भी exams होते हैं उनके papers आपको जो faculties पढ़ाते हैं वही set करते हैं और checking भी college में हो जाती है तो आपको result भी जल्दी मिल जाता है इसके बाद अगर और कुछ benefits की बात करें तो यह जो autonomous colleges होते हैं यह बहुत ही reputed colleges होते हैं यह जो autonomous का tag है वो college को UGC University Grand Commission की तरफ से मिलता है और यह जो autonomous का tag है वो सभी colleges को नहीं मिल पाता है इसके लिए college को कुछ terms and condition को satisfy करना होता है तो यह था कुछ basic difference autonomous और affiliate colleges के बारे में अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe कर लेना यूकि और भी college related content इस चैनल पर आने वाला है कर दो